का क्या स्टैंड रहने वाला है। तो ढाका हाई कोर्ट ने आरक्षण की व्यवस्था को फिर से लागू करने का आदेश दिया था। 5 जून 2024 को ये आदेश जो है वो दिया गया था। हालांकि 2 महीने हो चुके थे, हिंसा थमने का नाम नहीं ले रही थी और हाईकोर्ट ने आरक्षण की व्यवस्था को फिर से लागू करने का आदेश दिया था। ढाका हाईकोर्ट ने आरक्षण की व्यवस्था को फिर से लागू करने का आदेश दिया था और 5 जून को यह आदेश दिया गया था, जिसके बाद से हिंसा का दौर शुरू हुआ। पीएम हसीना ने इस दौरान इस्तीफा दिया, कल बांग्लादेश को छोड़ दिया और सेना अंतरिम सरकार बनाने की बात कहती नजर आई। और कल आर्मी चीफ की ओर से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई थी, जिसमें उन्होंने ये बातें कही। पीएम हसीना को हटाने की मांग दरअसल लंबे वक्त से चल रही थी, लगभग 2 महीने से वहां पर ये मांग की जा रही थी, जिसके बाद हिंसा भड़क गई और इस हिंसा में 100 से ज्यादा प्रदर्शनकारी जो थे उनके मारे जाने की खबरें आई। पुलिस ने छात्र आंदोलन से जुड़े 6 लोगों को हिरासत में भी लिया था। इस बीच आर्मी की ओर से यह भी कहा गया, आर्मी चीफ की ओर से, कि किसी भी प्रदर्शनकारी पर गोली नहीं चलाई जाएगी। पुलिस ने हालांकि आंदोलन से जुड़े 6 लोगों को हिरासत में लिया, लेकिन यह भी आश्वस्त किया कि स्थिति को अब सामान्य किया जाएगा, छात्रों की जो मांग है उन्हें माना जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट का फैसला पलटा, 7% कोटा लागू किया गया। 21 जुलाई 2024 को प्रदर्शन और हिंसक हुआ, एक ही दिन में 60 से ज्यादा लोग मारे भी गए थे। ये सब कुछ बांग्लादेश में चल रहा था और इस बीच प्रदर्शनकारी मांग कर रहे थे कि प्रधानमंत्री शेख हसीना को इस्तीफा दे देना चाहिए, जिसके बाद आखिरकार कल इस्तीफा जो है वो दे दिया गया और उसके बाद बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री हैं वो सीधा भारत आई, अगरतला पहुंची। और इसके साथ साथ देखिए बीएसएफ की ओर से भी चौकसी जो है वो बढ़ा दी गई है। वहीं बांग्लादेश में स्थिति जो है वो फिलहाल ठीक नहीं चल रही है।